हेलो स्टूडेंट्स, हमने अपना चैप्टर वन कंप्लीट कर लिया है। उसमें हमने जीवों के बारे में जाना कि सजीव क्या होते हैं, जीवों के लक्षण के बारे में जाना और ये जाना कि जीवों को कितनी जातियों में बताया गया है, कितने वर्ग में उनको डिवाइड किया गया है। तो आज जानते हैं कि उनका जो वर्गीकरण है वो किस तरीके से होता है। तो ये हम पढ़ेंगे चैप्टर टू में कि क्लासिफिकेशन जो होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म का वो किस तरीके से होता है। ये तो हम जान ही गए थे कि उनमें क्या लक्षण होते हैं विशिष्ट। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि हमने पढ़ा था कि जीव जगत में 1.7 से 1.8 मिलियन जातियाँ उपस्थित होती हैं। यानी कि जातियों के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके थे कि हमारे जीव जगत में 1.7 से 1.8 मिलियन जातियाँ हैं, जिसमें जिनको इनकी समानताओं के आधार पर अलग-अलग वर्ग में रख दिया गया है। यानी कि जिसमें जैसी समानताएं होंगी, जैसे लक्षण होंगे, उस हिसाब से उनको अलग-अलग वर्ग में डिवाइड किया गया है, जिससे एक वर्ग में पढ़ेंगे तो इनकी विशेषताओं का उल्लेख हम अच्छे से कर सकेंगे, कर सकेंगे और हम ये जान सकेंगे कि ये किस वर्ग से आता है और इसकी जो अंदर विशेषताएं क्या, इसके लक्षण है, जिसलिए इस वर्ग में रखा गया है। तो ये तो हमने पढ़ ही लिया था कि सत्तर परसेंट जंतु होते हैं, जिसमें से सेवेंटी परसेंट कीड़े मकोड़े भी होते हैं उनमें। उसके बाद ट्वेंटी टू परसेंट हमारे पौधे होते हैं और एट परसेंट होते हैं हमारे सूक्ष्म जीव। तो जो जीव जगत का जो वर्गीकरण था वो सबसे पहले जो वर्गीकरण पद्धति थी वो अरस्तु ने दी थी। तो और पौधों को उसने तीन वर्ग में बांटा था, यानी कि पौधों को उसने तीन वर्ग में तो बांट दिया, पौधों को उसने शाक और झाड़ी में बांटा था और जंतुओं को उसने आरबीसी के अकॉर्डिंग, आरबीसी यानी कि जो हमारी रेड ब्लड कॉर्पल्स होती हैं जिनमें उपस्थित थी उसमें जंतु को डिवाइड किया, और एक जो रेड ब्लड कॉर्पल्स जिनमें अनुपस्थित थी उसमें जीवों को डिवाइड किया। लेकिन ये वाली जो वर्गीकरण पद्धति थी ये मान्य नहीं हुई। उसके बाद आई हमारी द्विजगत वर्गीकरण पद्धति। जो द्विजगत वर्गीकरण पद्धति है हमारी, ये वाली पद्धति हमारी कैरोलस लीनियस ने दी। इन्होंने भी इन्हें दो वर्गों में विभाजित किया, पहला पादप जगत, दूसरा जंतु जगत। अब ये भी मान्य नहीं हुई क्योंकि ये सही से इसको डिफाइन नहीं कर पाए कि क्यों उन्होंने इनको पादप जगत में रखा और क्यों उन्होंने जंतु को जंतु जगत में रखा, क्योंकि सारे जंतु तो जंतु जगत में नहीं आ सकते और सारे पादप जो होते हैं वो भले ही पादप जगत में आ जाएं, लेकिन सारे जंतु जंतु जगत में नहीं आ सकते। उसके बाद फिर आई हमारी पांच जगत पद्धति। जो हमारी पांच जगत वर्गीकरण पद्धति थी इसको आर एच विटेकर ने दिया था, जो मान्य हुई और जिसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जंतु को पांच जगत में डिवाइड किया। पहला था मोनेरा, दूसरा प्रोटिस्टा, तीसरा कवक, फोर्थ हमारा पादप और फिफ्थ हमारा जंतु रहा। ठीक है, तो अब इन्होंने जब इनको पांच वर्ग में डिवाइड किया तो इनके लक्षण या फिर इनकी समानताओं के आधार पर इन्होंने इनको पांच वर्ग में डिवाइड किया। तो फर्स्ट जो मोनेरा, यानी कि हमने उन्होंने इस तरीके से बताया कि जो मोनेरा होता है उसमें प्रोकैरियोट्स जंतु पाए जाते हैं।
और जो प्रोटिस्टा है उसमें यूकैरियोटिक पाए जाते हैं, कवक में यूकैरियोटिक पाए जाते हैं, पादप में यूकैरियोटिक होते हैं, जंतु में यूकैरियोटिक होते हैं। लेकिन जब मोनेरा में प्रोकैरियोटिक होते हैं तो इसलिए इसको सेपरेट कर दिया। लेकिन जब इनमें यूकैरियोटिक ही पाए जाते हैं तो फिर इनको सेम वर्ग में क्यों नहीं रखा जब सभी में यूकैरियोटिक जंतु है? लेकिन इनमें और भी कुछ लक्षण ऐसे थे जो समान नहीं थे। उसके बाद जो प्रोटिस्टा आया उसमें एक कोशिकीय जीव आए, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय, यानी कि जो एक ए सेलुलर होते हैं और बहुकोशिकीय जिनमें बहुत सारी कोशिकाएं पाई जाती हैं, मल्टी सेलुलर जिसको हम बोल सकते हैं। जिसके बारे में मैंने आपको पता था कि एक कोशिकीय क्या होता है कि वो अपना जीवन चक्र जो तो होता है वो एक ही सेल में निकाल देता है अपना पूरी जीवन, जैसे कि अमीबा। बहुकोशिकीय होते हैं जैसे कि मनुष्य या फिर हम जो जंतु आते हैं जिनमें बहुत सारी सेल्स पाई जाती हैं। तो इस तरीके से कवक को बहुकोशिकीय में रखा, पादप को बहुकोशिकीय में रखा और जंतु को भी बहुकोशिकीय में रखा। अब जब इनको बहुकोशिकीय में रखा तो फिर इनको सेम क्यों नहीं रखा, अब ये भी बात आती है। उसके बाद फिर क्या हुआ कि कवक को इन्होंने परपोषी रखा, परपोषी यानी कि जो अपना भोजन खुद बनाते थे। उसके बाद पादप को इन्होंने स्वपोषी में रखा, नहीं सॉरी, कवक परपोषी में रखा। परपोषी का मतलब जो दूसरों पे डिपेंड रहते हैं अपने भोजन के लिए। पादप को उन्होंने स्वपोषी में रखा जो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में खुद बनाते हैं, सूर्य की जो उपज, सूर्य की रोशनी में उपस्थित जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। उसके बाद जंतु जो होते हैं वो भी परपोषी होते हैं, यानी कि वो भी अपना भोजन दूसरों से ही ग्रहण करते हैं, चाहे वो पौधों से हो चाहे जंतु से हो। उसके बाद बात आई कि कवक जो होते हैं वो भोजन को अवशोषित कर लेते हैं, अपने अंदर उसको स्टोर कर लेते हैं। और जो जंतु होते हैं यानी कि चूसते हैं, अवशोषित का मतलब चूसते हैं। और जो जंतु होते हैं वो क्या करते हैं, वो अंतर्ग्रहण करते हैं, यानी कि पहले उसको खाते हैं, फिर उसको चबाते हैं, उसके बाद वो उसको पचाते हैं। ये होता है अंतर्ग्रहण। या फिर हम इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि जो जीव जगत है उसको किसमें डिवाइड किया, उसको बताया कोशिकीय संरचना के आधार पर। कोशिकीय संरचना को दो तरीके से डिवाइड किया गया, फर्स्ट प्रोकैरियोटिक और दूसरा यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक में हमारा क्या आया, मोनेरा आया। यूकैरियोटिक में क्या आया, हमारा कोशिकीय संगठन आया। ठीक है, अब कोशिकीय संगठन को भी दो वर्ग में डिवाइड किया गया, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय। एक कोशिकीय में हमारा क्या है, प्रोटिस्टा आया। बहुकोशिकीय में हमारा क्या आया, बहुकोश में हमारे जो पोषण करते हैं। ठीक है, पोषण में हमारा क्या आया, हमारे दो तरह के आए, स्वपोषी यानी कि पादप जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, परपोषी जो अपना भोजन दूसरों से ग्रहण करते हैं। ठीक है, ये भोजन करने की विधि हो गई दोनों। अब भोजन करने की विधि जो थी उसको भी दो तरीके से डिवाइड कर दिया उन्होंने, यानी कि पहला अवशोषण के आधार पर जो कवक करते हैं और अंतर्ग्रहण जो कि जंतु करते हैं। तो ये तो बात हो गई हमारी हमारे वर्ग के बारे में जानने की। तो उसके बाद हम जब जानेंगे अब नेक्स्ट उसमें अपनी टॉपिक में, तो हम ये जानेंगे जो वर्ग हैं उनके बारे में जानेंगे कि उसमें कौन-कौन से हमारे जीव आते हैं।